आप बहस काफी गर्मा गर्म हो चुकी है लेकिन मसला ये है कि राम पाली का मुद्धा आखिर क्या है राम पाली के लिए प्रमुख बात क्या है इस आनी मुद्धे कितने इंपॉर्टेंट है ये दूसरा यहां पर अगर बाला घाट की बात करें तो बड़े बड़े नेता ज जो भाजपाई थे, अब वो कांग्रेसी हैं सवाल यह है कि जब इधर के लोग उधर गए और उधर के लोग इधर आ चुके हैं तो फिर दुश्मनी कैसी, सब लोग एक साथ हैं ये हम मान के चल रहें अगर सब लोग इधर के उधर हैं और उधर के इधर हैं तो फिर प्रत्याशी कोई भी हो क्या फर्क पड़ता है जो कांगरेसी विधायक थे तीन बार विधायक रहें अगर विकास नहीं हुआ तो कहीं न कहीं वर्तमान छेतरी विधायक जो भाती जंता पार्टी का समर्तन से टिकेट पर चुना हो लड़ रहें इसका मतलब वो प्रभाइद होंगे तो जाहिए जोतेया सिंदिया विधायक रहें प्रभाइद हुए उननेत पाफनेत चब विधायक विधायक को लेकर प्रभादी यह कांगरेसी लीडर सीफ किसकी है अभी वर्तमान में राहूल गांदी की और राहूल गांदी वास्तों में देखा है कि सामान ने लोगों पर राज करना और राज करना जो है वो किसी भी तरह से राज किया सकता है राहूल को मैं यहां पर बलाना चाहूंगा इस्थानी मुद्दे को लेकर राहूल से मैं यहां रिक्वेश्ट करता हूं कि वो यहां पर इस्थानी मुद्दे कौन से और कितने लोक प्रिय हैं और किस वज़े से हैं? क्या कारण है कि किसी को भाज़पा छोड़कर कॉंग्रेस में आना पड़ा… बहुत बहुत भषजनेवाद सुधिरुकुमार जी, जैसे कि अब इस मंच पर बैटा touched ह nam, बाट कोन का उनिआ हो चुका 10 सवाल पुछे जाएगे, सवाल पूछेगे हाप लोग, कॉंकरесс पूछेगी भाछपा से, भाछपा जवाब देगी, भाछपा पूछेगी कॉंक्रस से, कॉंकरेस जवाब देगी अच्छा अच्छा अगर्गो यह बताईए पटवारी घोटाला जो हुआ उसका रिजल्ट मामा ने बोले ते 15 दिनों में आ जाएंगा काफी माहिने बीच चुके 17 दारी को चुना होए दो तारी को इनका रिजल्ट है इनका रिजल्ट आप 20 दिन के लिए रोक के दिखा दो इनके क्या हालत हो जाएंगी पटवारी घोटाला हुआ आचार सेंता लगई रिजल्ट आया नहीं क्या खेना चाहिए बाश्पा ने जवाब दिया है कि मामला मामला विचारा धीन है सवाल है बाश्पा के पास सवाल यह है कि ने इतनी गोफणा कर चुके है अब यह इतने गोफणा कर दिये कि महेंगा भी कम करेंगे और फलाना ढिकाना दुनियावर का सब सारी चीजे में कम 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 तो यह पैसा लाएंगे कहां से पहली बात यह और यह अगर बाइदा वीज़े से केंद्र सरकार में यह तो केंद्र सरकान इसी दूरूप से जब कै VAID करेंगे तो वैसा उधार लेंगे तो भाइद हो तेक्सेजिस और इन सारी चीजिएओ पर काम करने का तरीका होता है इसे मैनेज़ करना और बात रही कि पैसा लाएंगे कहा से तो मेरा सीधा सवाल है कि भालती जनिता पार्टी कहा से पैसा ला रही कि शिवरा सिंग के घर में नोट शपर है इसका मतलब यह किसे इनके पाद आवेट पैसा है तब ही तो खर्च कर रहे हैं प्रदेश में तो क्या और राजी सरकार ह अब को पता है अब इस पत्वारी गोटाला ने वह था जिसमें पाइंटाली स लोको की मौत हुई थी जिसमें आज तक किसी का पता नहीं क्या जब सरकार आपकी अब कर दिया बरिकर दिया इन आरोप लगांटे वह सिति ने कर पाए लोग इनका वता हुआ इनका लेता नेशल हिराण में रावल गांडी अभी जबार्ट पुछो कंग्रेस परने सी बात करने मोड़ रहे हैं ना की राश्की कंग्रेस वर्तमान में गोटाले को मुद्ध कर रही है तुमारा भी नाम राहूल है और रावल कमल नाम आस्ता के प्रत्रकार का है आस्ता के प्रत्रकार करें के जुझा अरोप लगाते हैं उसे से बहुत सारे करदा ले लिया तो चोड़ो तो उन्हों इसका जॉब तो यह क्या थे पाएंगे जोजन लागू करने का अग्रेस के सवाल यह है जब 36 घर में लागू नहीं हुई आपी तक राजसान में लागू नहीं हुई यहां किसे लागू करेंगे जो राज्चों में गोश्में कर दीगी पर लागू नहीं तो यहां पर कैसे लागू होगी अठरा साल से मद्द प्रदेश में सिवराज सिंकी चौहन की सरकार है लेकिन ज्यादा तर यहां का विधायक रहा है वो परदीप जैसवाल रहा है कांग्रेस से जब वो कांग्रेस में विधायक था तो इनके आरोब गुड़ा जैसवाल पे लगते थे कि आदमी गलत है और यही पक्षिमा उनके लिए नारे लगाते थे आज वा हमाई तरह भी रहते थे आज उसको छोड़ दी हिलावार इस पाइस पिस्टे नहीं गुड़ा यस्वाल कांग्रेस ही थे उनके साथ अन्याय हुआ कांग्रेस की टिकेट कटी हम ने उनको वोला कि कांग्रेस ने आप पत्राइस ही शुलो हम संकतर की मांते एंडिरमा अले बार्स उनके साथ नहीं है वरतमान ने योगिन निरमाल के साथ में खाले हैं परांतु वह उनको पत्ते सी नहीं है उनको तो तीकटा एगिए हैं पृषय को दीगई है वोसके साहीं है जैसे और अंधिश्ची थे थे कि पिछले तीन बार के चार बार की विधायक प्रदीप जैसवाल जी उनके रहते शेत्र में अवैद उत्कनल बहुत जोरों से चल रहा है इसके उपर में उनका आज तक के सिंगल इस्टेंड की नहीं आया मैं पुछना जाता हुए जितने लोगे सवाल कर रहा है इनने कभी घड़े होकर इसी के लिए नारे लगाए क्या कभी इसके लिए कि यहां पर जहां जहां भी खनन हो रहा है वहां के गाउवालों के पास में आप जाईए उनको किसी को कोई अब्जेक्शन नहीं है पर्याव लगाया है कि आपने टिकाट कटने के बाद में यूग निर्मलिया को छोड़े को छोड़े नहीं और टिकट किसी एप को देंगे योगे निर्मल्जी हमारे सरोप नहीं आज भी जैसे नहीं कि जैसे इनने मसानी को Doc ऐ काई चले गए गुद्दा के साथ चले गया यह नि दली में चले दल ये बढ़लते हैं हमारे हम नहीं बढ़ा है योगन निर्माल है आज वो खड़े नहीं है सम्मान के साथ रूचे हैं और अधी भी है और रहेंगे बुद्ड़ यह साथ पर एक टिकेट दी है हमने कोई बाती ही नहीं उसमें उनको छोड़े का योगन निर्मा स्वाएं गोष्णा करना है उनका काम है लेकिन कमला जी ने बहुत चिंठम किया है और उसको पूरा करने का वादा है उनका तभी उनने ये बातां के गोश्णा किया है लफफास वाली बात नहीं बात है करते हैं तो इस बात से खंडम कैसे करें लाड़ी पहना का पैसा नहीं मिल रहा है क्या मिल रहा है कि अध्रा साल से दो मेरे से तेरी हो है और पंदरा गास को सिराज नी ने जो भूसना किये फिर यहां के लिए हेडिके वार जी के लिए उसके लिए अध्रा करोड़ों के मिला फिर कासे बोल दो कि आप मिल रहा है जो बोलता है कि उसको फ्लिबूट कर रहे हैं अब यह बोलिए क्या कहना चारे बताइए बताइए एजुकेशन के सिस्टम में बात करें तो आप में से कोई एक मेरे को हमारे सिक्चा मंत्री का नाम बता दे तो बहुत अच्छा हो गए क्या है पूचे के लुड़े हैं शत्तम बट्रेस के सिक्चा मंत्री का नाम पूचे उन्हां ठॉज्ट मॉनिया दो अरफ महर की यहरा पूचाह से पूचाह था जहाने अए लेक्सराओं दॉत तो नाम पूचराहएं पारसर परसर परसर इंदर इन कोंग्रेस की लहर है जीते ही रहा साल से शिवराज सिंग्च चवान के चेहरे को देख देखके लोग ठग गया और इसकी लफास ही देखके लिए आप कंपेटिबिलीटी में देखा जा है तो विक्की पटेल को इस बात का फायदा मिलेगा कि लोग शिवराज सिंग और मद्यप्रदेश की सरकार से उप चुके उसका फायदा भारती राष्टी कंग्रेस के हर जगा जो भी केंडिडेट लड़ रहा है उनको इस बात का फायदा म बहुत सारे मुद्दे हैं लेकिन देखें इस्थानी मुद्दे राष्टी मुद्दे और बहुत सारे मुद्दे इसका घाल मेल हो जाता है जब बहस होती है चुनाओं पर जब चर्चा होती है चुनाओं पर इस्थानी मुद्दे जो है वो निश्ची तुप से गौन हो ज सुप जाते हैं दब जाते हैं जब बड़ी बड़ी बाते शुरू हो जाती हैं बीजेपी भी बीजेपी भी अपनी तरफ से बहुत सारे आरोप लगा रही है और वहीं कॉंग्रेस भी अपनी तरफ से बहुत सारे आरोप लगा रही है मध्यप्यदेश में इस वक्त क्या इसक प्रगार की चौपाल का यवजन किया है हमने कोशिश की है कि उनों तक मुद्दों को आप पोशाएंगे इस्थानी मुद्दों पर जो राष्टी मुद्दे हैं या राजनीतिक मुद्दे हैं वो हावी नँ हो पाएं यह भी हमारा प्रियास रहेगा इस चौपाल में बहुत सरे यहां के इस्थानी जो लोग है वो शामिल हुए और उन्होंने अपनी अपनी राय रखी इनका हम सभी का धन्यवाद करते हैं साथ ही यहां पर पहला शब्द जो की हमारे सहयोगी चैनल है उनका भी हम बहुत दो धन्यवाद करते हैं राहूल आपका बहुत दो धन्यवाद साथ ही पुरी टीम का धन्यवाद और इंडियन टीवी और जन्मत लाइव इसके साथ ही एक्वालिटी न्यूज तमाम सभी का धन्यवाद करते हुए हम इस चर्चा को अब यही पर संपन्न करते हैं एंडियन टीवी के लिए अंकिस सरकार के साथ मैं सुधिर कुमार